नूह जिले में 22 अप्रैल को शेखपुर गाँव में गौकशी कर रहे युवकों को पकड़ने का मुद्दा गर्माता जा रहा है। इस मुद्दे पर अब इलाके के तीन तीन विधायक गौकशी करने वालों के समर्थन में आ गए हैं। फिरोजपुर झिरका विधायक मामन खान इंजीनियर ने कहा है कि अगर इस बार किसी गाँव में बिना पुलिस के इस तरह से गौ रक्षकों ने रेड की तो अंजाम ठीक नहीं होगा। इस मुद्दे को लेकर आज फिरोजपुर झिरका विधानसभा से विधायक मामन खान, नूह विधानसभा से विधायक आफ्ताब अहमद के भाई मेहताब अहमद और पुन्हाना विधानसभा से विधायक मोहम्मद इलियास तमाम ग्रामीणों और गौकशी करने वाले युवकों के परिजनों के साथ मिलकर नूह जिले के एसपी और डीसी से मिले और गौरक्षकों और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की। विधायक मामन खान का कहना है कि ये माहौल खराब करने वाली बात है कि गोरक्षक बिना पुलिस को साथ लिए गाँव में घुस आए और गुंडागर्दी करते हुए फायरिंग करते हुए घर से युवकों को उठा ले गए। ये अधिकार गौरक्षकों को किसने दिए? हालाँकि विधायक जी ने भी कहा कि हम उन लोगों के साथ नहीं हैं जो गौकशी करते हैं। ऐसे लोगों का सामाजिक बहिष्कार करेंगे जो गौकशी करते हैं और हिंदू भाइयों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करते हैं। वहीं इस मामले में नूह के एएसपी ने कहा है कि वायरल वीडियो की जाँच कराई जाएगी। इस मामले में दोनों ही पक्षों ने जिला अधिकारियों से मुलाकात की है। आपको बता दें कि मंगलवार को बजरंग दल और गौ रक्षकों ने जिला के अधिकारियों से मुलाकात कर ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की है जो मेवात में गौकशी कर रहे हैं। इस मामले में एक नया वीडियो सामने आया है जिसमें साफ दिख रहा है कि जब गौरक्षक शेखपुर गाँव में रेड करने के लिए पहुँचे तो उनके साथ पुलिसकर्मी भी नजर आ रहे हैं। नूह जिले में गोकशी का ये पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी कई बार गौ तस्करों को मेवात जिले से पकड़े गए हैं, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाती है, लेकिन फिर भी मेवात में गौकशी का काला कारोबार चल रहा है।
सबसे पहले तो आज जो मेवात के दर्द है वही हमारे तीनों विधायकों के दर्द है। चौधरी इलियास जी भी मेरे सीनियर लीडर वो भी साथ थे। आफ्ताब भाई आज मीटिंग में चले गए, उसी जगह मेहताब भाई आ गए हैं। ये हमारा सबका दर्द है। सबसे पहले तो मैं सभी धर्मों का मान सम्मान करता हूँ, चाहे हिंदुओं का धर्म हो, चाहे मुसलमानों को हो, चाहे सिख का हो, चाहे ईसाई को जो उनकी भावनाओं को कोई ठोस पहुंचाता है उसका भी मैं कड़े शब्दों में खंडन करता हूँ। सबसे पहली बात, ये एक वाक्य नहीं हुआ पत्रकार जी, ये तीन चार वाक्य कर चुके हैं मेवात में। पहले भादस में किया, बसई में, में किया, रावली में किया, बिछोर में किया, अब शेखपुर में किया। बिछोर में 30 अप्रैल 2021 को जज साहब ने साफ साफ अपने ऑर्डरों में इंटरिम बेल दे करके कहा है कि कोई भी विजिलेंट मतलब कोई भी पुलिस अधिकारी जाके रेड मार सकता है, ना कि प्राइवेट आदमी कोई भी जाके रेड नहीं मारेगा, किसी को भी अधिकार नहीं है। कोर्ट, हाई कोर्ट ने अच्छी तरह इनको फटकार लगाई है। बाकी जिस तरह से शेखपुर और रावली में इन्होंने ऐसे सामाजिक तत्वों ने गुंडागर्दी की है, वो बर्दाश्त से बाहर है। वो मेरे नहीं, पूरे मेवात से के हर इंसान के, हर व्यक्ति के दिमाग से बाहर है। क्यों बाहर है? मेवात में हिंदू मुसलमानों का भाईचारा एक बहुत बड़ा पुराना चला रहा। देश में ऐसा भाईचारा कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा जिस तरह का मेवात में भाईचारा है। उसके पश्चात ये बाहर से आके लोग गौ रक्षक के नाम पर, बजरंग दल के नाम पर जो गुंडागर्दी उठा रखी है, जिस तरह से हथियार लेके नहीं गाँव में जाते हैं, जो कोई दोषी हो ना निर्दोष को देखते हैं, माँ बहन की गाली देते हैं और जबर जबरदस्ती उनको गाड़ी में ले जाके थाना में बंद करके जेल भेजते हैं। एसपी साहब से हमने कहा है, एसपी साहब हमें ये बताइए, क्या आपने इनको अपॉइंटमेंट किया हुआ है? क्या आपने इनको हथियार दिए हुए हैं? क्या आपने खुली छूट दी हुई है कि यहाँ के मेवात में जो भाईचारा उसको ख़त्म करना है या यहाँ के नौजवानों को जेल में पहुँचाना है? डीसी साहब बैठे थे सामने। डीसी साहब ने कहा यदि आपने कोई अपॉइंटमेंट लेटर इनको दे रखा है तो वो अपॉइंटमेंट लेटर हमें दिखाया जाए, या आप सरकार ने या प्रशासन ने कोई इन गोरक्षकों को या बजरंग दल वालों को कोई भी संरक्षण दे रखा है, कोई भी अधिकार दे रखा है, तो उसके हमें कॉपी मुहैया कराई जाए। आपको मैं बता दूं, अभी जो ये लोग जो गांव में जा रहे हैं, चाहे श्रीकांत है, अनिल कुमार है, मोनू है, मन्नू है, सन्नी है, रिंकू है, जीतू है, रोबिन है, आचार्य आजाद जी हैं और अन्य काफ़ी लोग हैं जो गाड़ी भर के लेके जाते हैं। और बताऊं, एक एच आर सत्तर डी इकतालीस सतहत्तर सफ़ेद स्कॉर्पियो है जो पंचायत एंड डेवलपमेंट के नाम से है, सरकार के नाम से है। मैंने ये भी कहा ये गाड़ी क्या एसपी साहब आपने मुहैया करा रखी है? तो उन्होंने कहा ये ऑक्शन में हुई, वो की ऑक्शन में हुई, ये आठ साल पुरानी गाड़ी है, तो इसका आज तक ट्रांसफ़र क्यों नहीं हुआ? सरकारी गाड़ी का तो ट्रांसफ़र साथ के साथ होता है तब दी जाती है, इसका इंश्योरेंस भी नहीं है। ये जो सरकार गुंडागर्दी पे इन लोगों को संरक्षण दे रही है, इससे साबित होता है कि सरकार इनको गाड़ी भी मुहैया करा रही है।
अब क्या भरोसा मिला विधायक?
जब सारी बातें हुई तो डीसी साहब, मैंने और भी सुनिए, जो साहिब लड़का पकड़ा है शेखपुर का, उसके बारे में तफसील से बात हुई। उसके ऊपर एफआईआर नंबर इन्होंने दर्ज की एक सौ एक सौ उनचास दो हज़ार बाईस को फिरोजपुर झिरका थाना में, वो कि उसकी तफ्तीश करके उसको रिहाई किया जाए और इस एफआईआर को कैंसिल किया जाए। और जो सामाजिक तत्व गांव में गए हैं, जो बंदूकों को लहरा रहे हैं, जो गोली चला रहे हैं, हमारी बहन बेटियों के खिलाफ बदतमीजी कर रहे हैं, उनको के खिलाफ सख्त से सख्त आफ्ताब भाई एडवोकेट भी उन्होंने कहा कि ऐसी धारा लगानी है जिसमें बेल ना हो जाए और उनको जल्दी से जल्दी बिहाइंड द बार करना चाहिए। तो एसपी ने कहा आज शाम तक तुम्हारी एफ I R lodge इनके खिलाफ हो जाएगी और सख्त से सख्त हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। डीसी साहब ने भी यही कहा कि किसी भी कीमत पर बदतमीजी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मेवात में भाईचारा है वो हमेशा बना रहेगा। और ये भी मैं कहता हूँ, मैंने ये भी कहा वो कि एसपी साहब हमारी जो चुप बैठे हैं इसको हमारी कमजोरी मत समझो, आप रहने दो या तो इनको समझा दो, अब के ये वापस गांव से आ जाएं तो हमसे भी कौन मेवाती कहता है। ये खुल के बयान किए हमने। और आज के बाद ये भी मैंने कहा है, आप लोगों के माध्यम से कह रहा हूं कि जो भाई गलत काम करता है उसके साथ हम बिल्कुल नहीं है, हम बिल्कुल नहीं है। जो गलत काम करेगा वो खुद सजा चाहे गौकशी हो चाहे कुछ भी हो, हम उसके साथ प्रशासन के साथ कंधा से कंधा मिलाकर उनका साथ देंगे। पंचायत होगी उसमें भी बात रखेंगे, उसका में भी सोशल बाइकाट करेंगे कि भाई जो गौकशी करेगा, जो हमारे हिंदू भाई को मान सम्मान को ठेस पहुंचाएगा, हम उसके साथ कोई बच्चा भी मेवात का नहीं रहेगा। तो उन्होंने आज आश्वासन दिया कि आज की एफ होगी और इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। और मैं भी आप लोगों को और मेवात वासियों को आपके माध्यम से मैसेज देना चाहता हूँ, आप चिंता मत करो, पहले गोली हम विधायकों को लगेगी, बाद में किसी आदमी को लगेगी, हम आपके साथ तन मन धन से खड़े हैं।
आज हमारे दोनों कांग्रेस विधायक और मैं और बाकी सोशल वर्कर, एडवोकेट्स और युवा साथी सब डीसीएसपी की जॉइंट हमसे मीटिंग हुई है। उससे पहले आफ्ताब भाई ने और मामन साहब ने, इलियास साहब ने, इन तीनों ने ऊपर भी चंडीगढ़ तक मामले को उठाया था। एडीजीपी सीआईडी से इनकी बात भी हुई है टेलीफोनिकली कि इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। उसी बात को लेकर के आज हम सब मिले हैं और हमने अपनी बात पुरजोर तरीके से सबने रखी है। एक अल्फाज है, किसी ने अपनी बात दबाई नहीं है, सबने अपनी बात खुल के रखी है, चाहे वो हम तीनों थे, चाहे कोई और सोशल एक्टिविस्ट था या एडवोकेट था। और एक बात हमने खुले अल्फाजों में कही है कि मेवात का सब्र का पैमाना अब छलकने को है। लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की जिम्मेवारी डीसी और एसपी की है। ये लॉ एंड ऑर्डर का मामला है। इस तरीके की वीडियो खुद लीक करें और हमें हमारी जज्बातों को इतना भड़काया जाए कि मेवात में दंगे हो जाएं, ये बहुत बड़ी साजिश है जिसका पर्दाफाश होना चाहिए। और जैसा भाई मम्मन ने कहा, हमने ये नहीं कि सिर्फ उन्होंने कह दिया मुकदमा दर्ज हो, हमने ये भी कहा है कानून की नज़र में वकीलों के मशवरे के साथ, क्योंकि मैं खुद भी वकील हूँ, कि जैसे पुन्हाना में सिर्फ एक सौ तिरपन एक F I R I T act में दर्ज ना करके ऐसी धारा में दर्ज कर दी जाए जो साथ के साथ बेल हो जाए, हमें ये मंजूर बिल्कुल नहीं होगा। सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए, सख्त से सख्त धाराओं में जो कानूनी हिसाब से बनते हैं, उन वीडियो के हिसाब से बनते हैं, जो खुद सबूत हैं उनके हिसाब से उन पर दर्ज किया जाए और जो बेगुनाह उठाया गया है शेखपुर से उसकी इन्वेस्टिगेशन करके उसे रिहा किया जाए। और हमने एक वादा और भी किया है एडमिनिस्ट्रेशन से, वो हमने किया है सबने, कि हम में से कोई गौकशी करने वाले जो एक फ़ीसद या आधा फ़ीसद लोग हैं मेवात में, उनका कोई साथ नहीं देगा। ये हमने भी एक सामूहिक सोशली बायकॉट उनका करने का फैसला लिया। आगे उस बारे में पंचायत भी होंगे। हम तीनों ने और सभी साथियों ने ये फैसला लिया है। हम अभी एक दो दिन पुलिस एक्शन देखेंगे। अगर सख्त से सख्त कार्रवाई नहीं हुई हमारी संतुष्टि और आवाम की संतुष्टि के हिसाब से, तो हम सड़कों पे भी आएँगे और जहाँ जाना है हम वहाँ जाएँगे।
कैसे कैसे लेकर गए थे?
ये ये मतलब वो गयो जंगल को उठ के है नहीं। मतलब घर से गयो मतलब नुक नहीं मतलब हुन गयो वा देख के है नहीं मतलब पुलिस देख के भगन लगो। झट्टी वा के पीछे लगा वो। मन पुलिस ये जो आ है नहीं वो बजरंग वाला झट्टी वा के पीछे लगा वो झट्टी वाले फेर कर दिया वो खाली करा कैसे करा झट्टी वो छोरो घबरा को फिर वह भगवान आ गए मतलब झट्टी वो वहाँ में हाँ हाँ।
उधर उधर देख उधर देख।
मार मार पिटाई की थी आपके सामने? गोलियाँ चलाई?
हाँ मार पिटाई गई हमारी लड़की ने गाली दी और मैं बेइज्जती बोला।
गोलियाँ चलाई थी?
हाँ।
गोली चलाने वाले कौन थे?
मैं वहाँ मैं मैं तो ना जानू भाई मैं तो जाने जो मतलब उन्हें लिया है ना नाम मैं ना जानू भाई।
कितने आदमी थे और कौन कौन से हथियार थे?
वहाँ में पंद्रह सोलह आदमी हैं।
हथियार कौन कौन से थे?
मन हथियार मसवड़ी कट्टा भी हो एक एक पे और भी वो दुनाई भी कहा बाजे हो।
रिवॉल्वर भी।
हाँ लाल जी के कहा बाजे भाई मोत बड़े मिले भाई।
ठीक है।
ठीक।
देखिए, आज एमएलए पुन्हाना और एमएलए फिरोजपुर झिरका के नेतृत्व में सैकड़ों लोगों ने माननीय डीसी सर और माननीय एसपी सर को एक ज्ञापन प्रस्तुत किया है। और इस संबंध में सोशल मीडिया पे 24 तारीख को एक वीडियो भी वायरल हुई है। इसी की जांच करते हुए और ज्ञापन पर एक्शन लेते हुए पुलिस इसमें नेसेसरी लीगल एक्शन ले रही है।
किन धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है? कितने लोगों को नामजद किया गया है?
देखिए, ये इन्वेस्टिगेशन का मैटर है। वो जैसे भी ज्ञापन में जिन जिन चीज़ों को डिस्क्लोज किया है, हम उस पर तुरंत वैसा ही एक्शन ले रहे हैं।
अभी तक कोई एफआईआर इस मामले में दर्ज की गई है?
जी, अंडर प्रोसेस है। ओके।